HardHat engineer hindi में आपका स्वागत है। मैं हूं वरुण पटेल। इस वीडियो में मैं आपको सेंट्रीफ्यूगल पंप के पार्ट्स के बारे में बताने वाला हूं। इस वीडियो में हम नाइन मेजर पार्ट्स जो सेंट्रीफ्यूगल पंप में होते हैं उसके बारे में जानेंगे, जैसे कि body, impeller, wear ring, shaft, coupling, bearing and bearing housing, sealing system, suction discharge flange and support frame. तो इस वीडियो में मैं आपको इतने पार्ट्स के बारे में बताने वाला हूँ, तो देखते रहिए मेरा वीडियो लास्ट तक। और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो आप अभी सब्सक्राइब कर सकते हैं by just clicking subscribe button, जो कि आपकी स्क्रीन के राइट हैंड साइड पे होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो से। ये जो है डायग्राम यहाँ पे, वो है सेंट्रीफ्यूगल पंप का एक्सप्लोडेड व्यू। ये बहुत सिंपल सा पंप है, मतलब इसमें कोई कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है। यहाँ पे देखिए मैंने जो जो पार्ट हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं उसको एक्सप्लोडेड व्यू में दिखाया हुआ है। अभी जो सेंट्रीफ्यूगल पंप होता है वो एक मैकेनिकल इक्विपमेंट है, ठीक है। तो वो बहुत सारे पार्ट्स को असेंबल करके बनाया जाता है। तो और इसमें पंप में कैसा होता है कि जैसे पंप की सर्विस चेंज होती है, रिक्वायरमेंट चेंज होती है, तो ऐसे पंप के कुछ पार्ट्स है वो चेंज होते हैं। बट मेजोरिटी क्या होता है कि कुछ पार्ट्स कॉमन होते हैं, वो कोई भी पंप ले लो, सेंट्रीफ्यूगल पंप ले लो या तो गियर पंप ले लो या रेसिप्रोकेटिंग पंप ले लो, certain parts will remain same. But जैसे सर्विस मटेरियल चेंज हो सकता है, उसकी डिज़ाइन चेंज हो सकती है, that is depend on individual requirement. तो यहाँ पे हम जो कॉमनली यूज होने वाले, कॉमनली दिखने वाले पार्ट्स वो कवर करने वाले हैं। तो फर्स्ट ऐसा पार्ट है वो है बॉडी, और जिसको केसिंग भी बोलते हैं। ये जो पार्ट है वो सेंट्रीफ्यूगल पंप का सबसे बड़ा पार्ट्स है, बाकी सारे पार्ट्स जो होते हैं वो इसी के अंदर होते हैं। बॉडी बेसिकली देखिएगा आप तो ये कास्टिंग से बनती है या तो फैब्रिकेट भी की जाती है या तो फोर्जिंग से भी बनती है। और मटेरियल की रिक्वायरमेंट भी सर्विस के डिपेंड पे होती है। जैसे कोरोसिव मटेरियल हो गया तो स्टेनलेस स्टील बॉडी हो जाएगी। नॉर्मल सर्विसेज के लिए कास्ट आयरन सफिशिएंट है। और बॉडी का दूसरा फंक्शन क्या है कि ये जो फ्लू होता है, फ्लूइड होता है, वो इसमें से पा, पास होता है, मतलब it will provide passage to the fluid and at the same time जो भी सारे कंपोनेंट्स है उसको अपने आप में समाएगी। So this is the main major part of the pump. अभी उसमें भी कैसी डिज़ाइन अलग अलग टाइप की होती है। तो जो फर्स्ट डिज़ाइन है जो बॉडी में आती है वो है कि वॉल्यूट बॉडी, मतलब जो single volute and double volute body. तो ये क्या है, यहाँ पे देखिए ये जो फर्स्ट इमेज है ये सिंगल वॉल्यूट है, तो यहाँ पे देखिए कोई कंपार्टमेंट नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ये डबल वॉल्यूट है तो ये एक बीच में कंपार्टमेंट है। तो जहाँ पे पंप में रेडियल फोर्स ज़्यादा होता है वहाँ पे ये डबल वॉल्यूट बॉडी यूज होती है। इससे क्या होता है कि जो ये रेडियल फोर्स होता है, ये जहाँ से जैसे ये Impeller है अपना, उसमें जो जो फ्लूइड आएगा, जो प्रेशर, उसका जो प्रेशर होगा वो हाफ डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, मतलब आधा फ्लूइड यहाँ से पास होगा, आधा फ्लूइड यहाँ से पास होगा, तो ये जो पूरी बॉडी है उस पर जो रेडियल फोर्स है वो कम हो जाएगा। तो that way it is superior double volute body. But majority of pump जो रिफाइनर में यूज होते हैं वो सिंगल वॉलेट होते हैं, क्योंकि उसकी सर्विस एंड उसकी जो मतलब पैरामीटर्स होते हैं वो वेरी स्ट्रेंजेंट रहते हैं कि उसी एरिया में उतने ही प्रेशर उतने ही फ्लो रेट पे काम करता है। That is why single volute cheaper है और इजी टू मैन्युफैक्चर है, तो वो यूज़ होता है। डबल वॉलेट कहाँ पे यूज़ होता है कि जहाँ पे आपकी कौन सी फ्लो रेट है, कौन सा प्रेशर है, उसमें बहुत ज़्यादा वेरिएशन है, आपको मतलब क्लियरली डिफाइन नहीं कर सकते, ऐसे केसेस पे डबल वॉलेट बॉडी यूज़ होती है। नेक्स्ट बॉडी टाइप है जो कि सक्शन के बेसिस पे है। अभी सर्टेन पंप क्या होता है कि जिसमें सिंगल सक्शन होता है और कुछ पंप में डबल सक्शन होता है। तो मेजोरिटी पंप जो प्रोसेस प्लांट में यूज होते हैं वो सिंगल सक्शन बॉडी होती है। यहाँ पे देखिए सिंगल सक्शन में यहाँ से फ्लूइड एंटर होगा और एक ही सर्किट मतलब एक ही राउंड में वो एग्जिट हो जाएगा। जबकि डबल सक्शन के केस में क्या होता है, यहाँ पे अगर सक्शन में जा रहा है तो फ्लूइड दो पार्ट में डिस्ट्रीब्यूट होगा, आधा इधर आएगा आधा इधर आएगा, और फिर ये सेंटर पार्ट है यहाँ से वो एग्जिट होगा। तो ये डबल और suction type body, single and double suction type body हो गई। अभी आप पूछेंगे कहाँ मतलब ऐसा क्यों है, तो जहाँ पे बहुत ज़्यादा फ्लो रेट रहता है single suction will not be enough, तो उस केसेस में डबल सक्शन बॉडी यूज होती है। नेक्स्ट बॉडी का टाइप है वो है multi stage and single stage. तो ये तो बहुत सिंपल है, जो सिंगल स्टेज हो गया इसकी बॉडी सिंपल होगी, और मल्टी स्टेज में देखिए यहाँ पे बहुत सारे स्टेजेस है तो उसकी बॉडी की डिज़ाइन अलग हो जाएगी। नेक्स्ट जो पार्ट बॉडी की जो क्राइटेरिया है डिफाइन करने का वो है radial and axial split body. मतलब ये कैसा है कि इसका जो ये क्लासिफिकेशन है वो कैसे पंप ओपन होता है। जो वर्टिकली यहाँ पे देखिए ये इसके फ्लैंज, ये मेन बॉडी पार्ट्स है और ये उसका कवर है। तो ये रेडियल स्प्लिट पंप में क्या होता है कि आप पंप को रेडियली मतलब ये जो एक्सिस है Shaft के एक्सिस उससे वर्टिकली ओपन वर्टिकली ये पोर्शन और ये पोर्शन अलग हो जाएगा, तो ये रेडियल स्प्लिट हो गया। और ये जो एक्सियल स्प्लिट बॉडी है उसमें कैसा होता है कि जो कवर है वो हाफ मतलब जो Shaft है उसके पैरेलल होता है, तो ओपन हॉरिजॉन्टली ये आधा पोर्शन ऊपर से ओपन कर सकते हैं पंप को। So this is difference between radial and axial split. अभी ये सिलेक्शन जो होता है वो पंप की डिजाइन है उसके पैरामीटर्स पे डिसाइड होता है कि आप रेडियल फ्लो या तो एक्सियल फ्लो बॉडी चूज करोगे। जो नेक्स्ट पार्ट है पंप का वो है Impeller. Impeller जो है one of the most critical part of the pump. उसकी डिज़ाइन पे पंप की एफिशिएंसी और उसका फंक्शन, उसका परफॉर्मेंस डिसाइड होता है। तो यहाँ पे मैंने थ्री टाइप ऑफ Impeller दिखाए हुए हैं। फर्स्ट है ओपन Impeller. यहाँ पे देखिए ये इस ये जो सारे Impeller के इसको फिन्स बोलते हैं और इसको वैन वैंस बोलते हैं, मतलब जब ये क्लोज होता है तो ये वैंस है पंप Impeller के। अभी ओपन Impeller में कैसा है कि ये कहाँ पे यूज़ होता है कि जहाँ पे स्लरी पंप करना होता है, जैसे बहुत सारे सॉलिड पार्टिकल्स है फ्लूइड में, तो उसी जगह पे ये ओपन Impeller यूज़ होता है क्योंकि ये चौक नहीं होगा इसकी वजह से। और बट इसमें नेगेटिव पार्ट बात क्या है कि इसकी जो एफिशिएंसी होती है वो बहुत वीक होती है और performance wise it's not suitable for longer term operation. तो जहाँ पे आपकी ऐसी सर्विसेज है जहाँ पे चौक होने का चांसेस है वहाँ पे ओपन Impeller यूज़ होता है। सेमी क्लोज Impeller है वो इसका सुपीरियर वर्जन है। इसमें भी आप ये सेमी क्लोज Impeller को भी आप जहाँ पे पार्टिकल्स होते हैं फ्लूइड में वहाँ पे यूज़ कर सकते हो। इसमें कैसा है कि इसकी स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। यहाँ पे देखिए ये जो इसमें कोई स्ट्रेंथ नहीं है, मतलब ये जो वैंस है वो ऐसे ओपन है तो इसमें ब्रेक होने के चांसेस ज़्यादा रहता है। जैसे यहाँ पे इसको बैकअप मिल गया तो उसकी वजह से ये Impeller की डिज़ाइन थोड़ी डिफिकल्ट हो जाएगी, बट इसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा है और इसकी एफिशिएंसी और परफॉर्मेंस अच्छे मिलते हैं। सिमिलरली जो ये थर्ड है वो क्लोज Impeller. यहाँ पे देखिए ये साइड एक डिस्क है, यहाँ पे डिस्क है, मतलब ये जो वैंस है उसके फ्रंट और बैक दोनों साइड में ये डिस्क डिस्क है। तो ये जो क्लोज Impeller की डिज़ाइन एंड फैब्रिकेशन है बहुत कॉस्टली है, but maximum performance and efficiency close impeller में मिलती है। तो जो प्रोसेस प्लांट में जितने भी पंप यूज होते हैं वो सारे के सारे क्लोज Impeller होते हैं। जो नेक्स्ट पंप का पार्ट है वो है Wear Ring. अभी Wear Ring आपको पंप में ये इस Wear Ring मतलब नाम नाम ही आपको पता चलेगा कि वो wear, it's related to wear, wear means कुछ घिसना और टाइप का जो खत्म हो जाता है। तो Wear Ring कहाँ यूज होती है पंप में? तो ये Impeller जहाँ पे रोटेट होता है, Impeller और बॉडी के बीच में, मतलब Impeller जब रोटेट होता है तो उसको बॉडी को टच नहीं करना है, तो वो बॉडी का जो डैमेज प्रिवेंट करना है उस जगह पे ये Wear Ring यूज होती है। यहाँ पे देखिए ये बॉडी है, ये जो बाहर वाला पोर्शन है ये Impeller आई है, यहाँ पे Impeller आई, तो उसके ऊपर की साइड में ये एक Wear Ring है और एक Wear Ring Impeller, ये Impeller की बैक साइड में होती है। लेट मी गो बैक, अगर यहाँ पे ओपन है तो यहाँ यहाँ पे देखिए, तो ये है एक Wear Ring, ये दिस वन, और सेकंड Wear Ring आपकी यहाँ पे होगी। तो Wear Ring का फंक्शन कैसा है कि वो जो पंप एंड Impeller का डायरेक्ट बॉडी से जो टच हो है वो नहीं होने देगा। मतलब अगर Impeller इम्बैलेंस है तो अगर वो बॉडी को टच करता है तो बॉडी डैमेज होने का चांस ज़्यादा है। तो Wear Ring का फंक्शन कैसा है कि अगर इन केस वाइब्रेशन है तो कुछ Wear Ring आता है तो ये रिप्लेसेबल पार्ट है, तो डैमेज इसको होगा, अगर इसमें ज़्यादा डैमेज होता है तो आप इसको इजीली रिप्लेस कर सकते हो। तो यही फंक्शन Wear Ring का है कि जो पंप की बॉडी है उसको डैमेज नहीं होने देता है। और ये स्टेटिक रिंग होती है, मतलब ये घूमती नहीं है। Impeller और Wear Ring के बीच में गैप रहता है जो उसको मतलब Wear Ring को भी वियर होने से बचाता है। वो टच कब होगा? जबकि आपका पंप में वाइब्रेशन है।
नेक्स्ट पंप का कंपोनेंट है वो है Shaft. Shaft जो अपना ड्राइवर है, यहाँ पे ये मोटर है, मैंने लाइट किया हुआ है, ये मोटर है और ये अपना Impeller है। तो Shaft का फंक्शन है कि जो एनर्जी है उसको ट्रांसमिट करने ड्राइवर से ड्रिवन तक, तो ये Shaft का फंक्शन है। Shaft यूजुअली आपको फोर्ज स्टील की रहेगी, mostly stainless steel material use होता है फोर्ज ग्रेड का। तो वो अपना जो भी ड्राइवर है, आइदर टर्बाइन है, मोटर है या तो इंजन है, डीजल इंजन ड्रिवन है, तो वो उससे एक, एक साइड कनेक्ट होगी और दूसरी साइड पे Impeller कनेक्ट होगा। जो नेक्स्ट पार्ट है वो पंप का, वो है coupling का। अभी coupling का फंक्शन कैसा है कि ये ड्राइवर एंड पंप Impeller, कभी-कभी क्या होता है कि जो ये अपना Impeller है और ये मोटर दोनों सेम Shaft पे होता है, मतलब एक ही Shaft पे दोनों अटैच होता है। But most of the pump, जो बड़े साइज के पंप होते हैं वहाँ पे कैसा होता है कि दोनों की Shaft इंडिपेंडेंट है, तो वो दोनों को कनेक्ट करने के लिए coupling यूज होती है। तो यहाँ पे देखिए ये अपना पंप का Shaft है और यहाँ पे ये मोटर का Shaft है, तो ये है coupling. यहाँ पे मैंने अलग-अलग टाइप के coupling दिखाया है। बेसिकली coupling दो टाइप के, fix coupling and flexible coupling. तो फिक्स coupling क्या है, ये फिक्स coupling है और यहाँ पे ये फ्लेक्सिबल coupling है। फिक्स coupling क्या है, उसको रिजिड coupling भी बोलते हैं। तो जहाँ पे आपका पंप एंड मोटर का अलाइनमेंट एकदम परफेक्ट है वहाँ पे आप फिक्स coupling यूज करते हो। फिक्स coupling का उसका मतलब डिसएडवांटेजेस क्या है, तो उसको वाइब्रेशन कंपनसेट नहीं होता है। तो अगर आपका पंप में वाइब्रेशन है तो मोटर में वाइब्रेशन है तो एक दूसरे के परफॉर्मेंस को अफेक्ट करेगा और बहुत ज़्यादा स्ट्रेस क्रिएट होता है क्योंकि उसमें कोई फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है। तो उसको मतलब इसको डिसएडवांटेज रिमूव करने के लिए फ्लेक्सिबल coupling का कॉन्सेप्ट है। तो फ्लेक्सिबल coupling क्या करता है कि सर्टेन अमाउंट ऑफ वाइब्रेशन को एब्सॉर्ब कर लेता है। तो मतलब पंप या तो मोटर आइदर वे वो एक दूसरे से जो वाइब्रेशन का अमाउंट है वो ट्रांसफर नहीं होने देता। That way it will increase the pump performance and life of the pump. Next component है Bearing and Bearing housing. अभी जो Shaft है, Shaft की मूवमेंट को हम, shaft is basically transferring energy from driver to driven, तो वो जो मूवमेंट है वो फ्रिक्शनलेस होनी चाहिए और एफिशिएंट होनी चाहिए, तो उसके लिए बैरिंग यूज होता है। तो जो Shaft ये बैरिंग है वो Shaft के ऊपर में इंस्टॉल होते हैं और वो फ्रिक्शनलेस मूवमेंट ट्रांसफर करने का फंक्शन करते हैं। ये बैरिंग हाउसिंग है, यहाँ पे आउटर पार्ट दिखाया हुआ है। यहाँ पे मैंने बैरिंग कवर को हटा दिया है तो इंटरनली आपको बैरिंग पता चलेगा। तो ये एक एंड पे यहाँ पे एक बैरिंग रहेगा, एक यहाँ पे रहेगा। तो इसका फंक्शन कैसा है बैरिंग हाउसिंग का, कि वो बैरिंग हाउसिंग क्या करेगा कि बैरिंग फर्स्ट तो बैरिंग को होल्ड करेगा और इसमें ल्यूब्रिकेंट्स भी रहता है जो कि बैरिंग को टेम्परेचर उसका मेंटेन करेगा, उसको वेल ल्यूब्रिकेटेड रखेगा। इससे क्या होगा कि बैरिंग डैमेज नहीं होता है। नॉर्मली सारे पंप में रोल बॉल, बॉल अपना normal roll ball roll ball type bearing होता है, या तो जिसको टेपर टेपर जो हाई, जहाँ पे हाई ड्यूटी रहता है वहाँ पे टेपर बैरिंग भी यूज़ होता है।
नेक्स्ट पंप का कंपोनेंट है वो है Sealing system. अभी Sealing system का फंक्शन क्या है कि जो Impeller में अपना जो बॉडी है उसमें जो फ्लूइड है उसको बाहर आने से प्रिवेंट करना, वो Sealing system का प्रिवेंट है, मतलब फंक्शन है। तो अगर जैसे कि अपना पंप हाइड्रोकार्बन में चल रहा है, उसका फ्लूइड सर्विस है हाइड्रोकार्बन, तो hydrocarbon should not leak from the pump, otherwise it is hazardous. Similarly जहाँ पे केमिकल यूज होते हैं या तो कोई टॉक्सिक मटेरियल यूज होता है, तो वो सारी जगह पे लिक्विड को पंप या तो गैस को पंप से बाहर आने के प्रिवेंट करने के लिए Sealing system होता है। अभी Sealing system इटसेल्फ इज बड़ा कॉम्प्लेक्स टॉपिक है। तो और सील की रिक्वायरमेंट, सील की जो सिलेक्शन होती है वो कौन सी सर्विसेज है और क्या सीलिंग रिक्वायरमेंट है उसके ऊपर डिपेंड होती है। सिंपल से ग्लैंड पैकिंग, जो पानी के पंप आते हैं उसमें ग्लैंड पैकिंग ही इनफ है, क्योंकि अगर उसमें से लीक होगा तो कोई फर्क नहीं पड़ता, आएगा तो क्या पानी ही बाहर आएगा। तो दैट वे जो कॉम्प्लेक्सिटी होती है उसके हिसाब से सील यूज होता है। मैकेनिकल सील होते हैं, गैस सील्स होते हैं, तो जो जहाँ पे जैसी सर्विस वहाँ पे ये सील का सिलेक्शन होता है। ये कहाँ पे होता है मैं आपको पंप में दिखाता हूँ। लेट मी गो बैक। यहाँ पे देखिए ये ग्लैंड पैकिंग है, ठीक है, ये सिंपल Sealing system है। तो यहाँ से ये, ये अपना ओपन पोर्शन है और यहाँ ये पूरा वेट पोर्शन है, तो यहाँ पे फ्लूइड रहेगा। तो ये फ्लूइड को यहाँ से बाहर नहीं आने के लिए यहाँ पे सील सिस्टम यूज होता है। यहाँ पे तो सिंपल ग्लैंड है दिखाया हुआ है, बट डिपेंड ऑन सर्विस ये जो सील का रिक्वायरमेंट है वो चेंज होता रहता है। यहाँ पे देख सकते हैं आप जो नॉर्मल जो सील्स होते हैं वो जो कैसे होते हैं वो यहाँ पे दिखाया गया हुआ है। नेक्स्ट पार्ट है पंप का, वो है उसका सक्शन डिस्चार्ज फ्लैम। यहाँ पे ये सक्शन फ्लैंज है, ये डिस्चार्ज फ्लैंज है। ये बॉडी का इंटीग्रल पार्ट ही होता है। मोस्ट ऑफ द पंप में बॉडी का इंटीग्रल पार्ट होता है सक्शन एंड डिस्चार्ज फ्लैंज। इसमें ऐसा कुछ स्पेसिफिक नहीं है, बट इसकी जो डायमेंशन है वो आपकी पाइपिंग के डायमेंशन के हिसाब से होता है, ताकि जब पाइप इसके ऊपर बैठे तो वो मैच कर जाए। लास्ट पार्ट है जो पंप का वो है support frame. Support frame is very means component wise it is simple, it's just a structural member, but it play very important role in the function of the pump. आप बोलोगे कैसे कि अगर आपका ये विक है तो पंप में वाइब्रेशन आना फिक्स है, ठीक है। तो अगर आपका फ्रेम का डिज़ाइन प्रॉपर नहीं है तो वाइब्रेशन आएगा, नॉइज होगा। तो वो सारे इशू प्रिवेंट करने के लिए स्ट्रक्चरल फ्रेम होती है उसकी डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो प्रॉपर डिज़ाइन होने पे आपको पंप को रिजिड फाउंडेशन मिलेगा और it will remain operational for a longer period of time without any vibration and noise. मुझे उम्मीद है कि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आप सेंट्रीफ्यूगल पंप के बारे में जानना चाहते हैं तो आप मेरी वेबसाइट पे जाइए, वहाँ पे कोर्स है सेंट्रीफ्यूगल पंप का, जिसमें आप ऑपरेशन प्रिंसिपल एंड डिज़ाइन जान सकते हैं। सेवन आवर का कोर्स है और रियली इसमें मतलब जितने भी सेंट्रीफ्यूगल रिलेटेड पंप के कॉन्सेप्ट है सारे के सारे एक्सप्लेन किए गए हुए थे। Please visit my website hardhat engineer dot com और मेरा ये वीडियो आपके दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। See you soon, good bye, take care.